studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों पिछले 20 वर्षों से, पिछले दो दशकों से बिहार के अंदर बहुत कुछ बदला है, लेकिन एक चीज नहीं बदला है, वो है मुख्यमंत्री का चेहरा। आपको पता होगा कि 2005 से अगर मैं आपको बताऊं तो 2014 तक बिहार के मुख्यमंत्री रहे थे nitish kumar. अब क्या हुआ था, 2014 में लोकसभा में हार की वजह से उन्होंने मॉरल ग्राउंड पर इस्तीफा दे दिया था और आपको याद हो तो जीतन राम मांझी उनको मुख्यमंत्री बनाया गया था बहुत शॉर्ट पीरियड के लिए, लेकिन वापस से 2015 से मुख्यमंत्री बन गए nitish kumar और अभी भी 2024 तक ये बने हुए हैं। लेकिन आज सुबह सुबह आपने देखा होगा यहां पर स्टेटस आया है कि nitish kumar ने रिजाइन दे दिया है गवर्नर से मुलाकात करके। लेकिन इसके साथ साथ मैं आपको यह भी बता दूं कि वो नौवीं बार फिर से मुख्यमंत्री का शपथ लेंगे, नौवीं बार, जस्ट इमेजिन। तो उन्होंने इतना ज्यादा पाला बदला है जिसकी वजह से पलटू राम और अलग-अलग नाम भी दिए जा रहे हैं। लेकिन आप देख सकते हो यहां पर रिजाइन करने के बाद वो अभी के लिए केयर टेकर चीफ मिनिस्टर बन चुके हैं बिहार के। लेकिन मैं आपको बता दूं, जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तब तक तो वो केयर टेकर हैं, हो सकता है बहुत कुछ ही क्षणों बाद शाम तक या कल सुबह तक यहां पर वापस से वो शपथ ले लें। तो इसको थोड़ा समझेंगे कि एग्जैक्टली अभी तक हुआ क्या है, कारण क्या है, वो सब कुछ जानेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा दोस्तों, आप में से जो भी लोग यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं, 30 जनवरी से परसों से हमारा फाउंडेशन बैच स्टार्ट हो रहा है। मतलब इस बैच के अंदर आप प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू सब कुछ की तैयारी एक साथ कर सकते हैं। इसके लिए आपको हमारे वेबसाइट ऐप पर जाना है, कमेंट सेक्शन में लिंक है और यूज करना है कोड ANKITLIVE ताकि आपको Maximum discount मिल जाए। और अगर आप इस साल का प्रीलिम्स का एग्जाम दे रहे हैं 26 मई को, उसको क्रैक करने के लिए एस आई पी प्लस ले सकते हैं, उसमें पूरा रिविजन सब कुछ कराया जाता है। और इसके साथ साथ अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले यह देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। जैसा मैं आपको बता रहा था, आज मुख्यमंत्री nitish kumar उन्होंने गवर्नर से मुलाकात करके, आप देख सकते हो यही वही तस्वीर है जहां पर वो रिजाइन कर रहे हैं। और ये तस्वीर अगर आपको याद हो तो पिछले कुछ वर्षों में कई बार देखने को मिलता है कि उसी दिन चीफ मिनिस्टर के पद से वो इस्तीफा देते हैं और दूसरे पार्टी से मिल जाते हैं। कभी वो आरजेडी और कांग्रेस के साथ सरकार बनाते हैं और कभी यहां पर बीजेपी के साथ सरकार बनाते हैं। तो अभी क्या था कि यहां पर जो जनता दल यूनाइटेड के जो चीफ है nitish kumar, उन्होंने गवर्नर से मुलाकात की। उसके पहले अगर आप देखोगे तो उन्होंने अपने ऑफिशियल रेसिडेंस पर जितने भी एमएलएज हैं उनके, उनके साथ मुलाकात करके यह डिसीजन ले लिया था। लेकिन यहां पर जो 28 पार्टी का जो ओपोजिशन ब्लॉक है, इंडिया अलायंस, आपको पता ही होगा जो बनाया गया था ताकि लोकसभा चुनाव में बीजेपी का सामना कर चुके हैं, इसको एक बहुत बड़ा झटका लगा है। ये मैं आपको और इसके बारे में बताऊंगा। लेकिन इसके साथ साथ मैं आपको यह भी बता दूं, बीजेपी और जेडीयू के बीच में, मतलब nitish kumar की पार्टी जो जेडीयू है, इनके बीच में यहां पर जो सीट शेयरिंग का एग्रीमेंट है वो भी ऑलमोस्ट फाइनल हो गया है लोकसभा के लिए, और बीजेपी ने यहां पर सपोर्ट दे दिया। मतलब मैं अभी जस्ट देख रहा था टीवी में, तो बीजेपी ने भी यहां पर पूर्ण जो सपोर्ट होता है nitish kumar को वो दे चुके हैं। चलिए अब थोड़ा सा असेंबली को देख लेते हैं कि बिहार की जो लेजिस्लेटिव असेंबली है वहां पर आंकड़े क्या कहते हैं। इनफैक्ट अगर आप विकिपीडिया पर जाओगे तो वहां पर आपको अपडेटेड मिलेगा कि इस समय सरकार में कौन है, और आप देख सकते हो कि सरकार में है बीजेपी, जेडीयू और जो जीतन राम मांझी की पार्टी है। तो इनके पास टोटल मिलाकर आप देख पाओगे 127 सीट्स देखने को मिलेगा। और वहीं अगर हम ऑपोजिशन की बात करें जो कि आरजेडी, कांग्रेस, सीपीआई, ये सब अभी गवर्नमेंट में थे, आज सुबह तक ये गवर्नमेंट में थे, लेकिन यहां पर अब रिजाइन कर दिया है और यहां पर बीजेपी के साथ मिलकर nitish kumar ने एक तरह से बना लिया है। देखिए टोटल 243 सीट्स हैं और यहां पर 122 हाफ वे मार्क होता है। तो बीजेपी और जेडीयू का ही अगर आप मिला दोगे तो वो हाफ वे मार्क क्रॉस कर सकते हैं, क्योंकि कल भी मैं देख रहा था यहां पर चर्चा हो रही थी कि जो, जो लीडर्स हैं कुछ पार्टीज के वो एक जगह से दूसरे जगह जा सकते हैं, लेकिन यहां पर लगता नहीं कि ये पॉसिबल हो पाएगा, क्योंकि अगेन यहां पर बीजेपी जेडीयू के पास अकेले करीब 123 सीट्स देखने को मिलेंगी। खैर अब हम बात करते हैं कि यहां पर nitish kumar ने यह डिसीजन क्यों लिया। वैसे तो ये कई बार कर चुके हैं पिछले कुछ वर्षों में, लेकिन यहां पर जो इस समय ब्लॉक चल रहा था, स्पेशली मैं आपको बता दूं जो कांग्रेस के साथ संबंध थे nitish kumar के, वो काफी ज्यादा भी रिसेंटली खराब हो गए थे। इसका एक कारण बताता हूं। 13 जनवरी को क्या हुआ था, जो इंडिया अलायंस का पूरा ब्लॉक है, मतलब जो, जो एक 28 पार्टीज का ब्लॉक बनाया गया था, उसको लीड खुद nitish kumar कर रहे थे। मतलब 2024 के इलेक्शन में सभी ऑपोजिशन पार्टीज एक साथ आए और बीजेपी का सामना करें, इसका जो पूरा फॉर्मुलेशन है वो एक्चुअली nitish kumar ने ही स्टार्ट किया था। और अगर आपको याद हो, सबसे पहली जो मीटिंग थी इंडिया अलायंस की वो आपका एक्चुअली पटना में ही स्टार्ट हुई थी। तो यहां पर यह माना जा रहा था कि इसके जो लीडर होंगे इस ऑपोजिशन के वो एक्चुअली nitish kumar होंगे, इनके जो कन्वीनर अपॉइंट किया जाएगा वो nitish kumar को किया जाएगा। लेकिन 13 जनवरी को यहां पर जो मीटिंग हुआ था उसमें सभी ने प्रस्ताव, मतलब सीपीआई की तरफ से प्रस्ताव आया, सीताराम येचुरी ने कहा कि nitish kumar को कन्वीनर बना देना चाहिए, सभी ने इसका सपोर्ट कर दिया। लेकिन बताया यह जा रहा है कि राहुल गांधी ने यहां पर कहा कि अभी हमें थोड़ा वेट करना चाहिए क्योंकि ममता बनर्जी उस मीटिंग में नहीं है। तो इसको लेकर nitish kumar के आ, के सपोर्टर्स और वो काफी ज्यादा नाराज हो गए और इसीलिए यहां पर बताया जा रहा था कि nitish kumar अब यहां पर इस्तीफा देकर जो जो दूसरी मतलब जो अभी सत्ता में पार्टी है बीजेपी उनके साथ शामिल हो जाएंगे, क्योंकि उनको शायद ऐसा लग रहा होगा कि अब यहां पर शायद कुछ नहीं हो सकता, बहुत मुश्किल है। जब तक राहुल गांधी जी यहां पर डिसीजन लेते रहेंगे तो बड़ा ही मुश्किल है यहां पर चीजों को लीड करना, ऑपोजिशन पार्टीज को लीड करना। तो ये एक बहुत बड़ा मुद्दा बताया जा रहा है, लेट मी टेल यू. फिर उसके बाद यहां पर ऑब्वियस सी बात है जो उनके मेन पार्टनर है आरजेडी, लालू यादव की जो पार्टी है बिहार के अंदर, उनके साथ संबंध रिसेंटली काफी खराब हुए थे। इनफैक्ट मैं आपको बताऊं, रिसेंटली आपको याद हो मैंने वीडियो भी बनाया था कि सरकार ने, भारत सरकार ने कर्पूरी ठाकुर जी को, कर्पूरी ठाकुर जी को जो कि बिहार के फॉर्मर चीफ मिनिस्टर रह चुके हैं, उनको भारत रत्न देने का निर्णय किया है। तो अब इसमें क्या है कि जब भारत रत्न देने का निर्णय किया तो nitish kumar ने बताया कि ये तो बहुत अच्छी बात है, और साथ ही साथ nitish kumar ने कह दिया था कि देखिए जो कर्पूरी ठाकुर जी थे वो अपने परिवार को कभी आगे नहीं बढ़ाते थे, परिवार के लोगों को ऐसा नहीं है कि सत्ता में ले आए। उसी प्रकार से nitish kumar का कहना था कि मैं भी ये चीज नहीं करता हूं। तो एक तरह से इसको ऐसे देखा जा रहा था क्योंकि ला, लालू प्रसाद यादव अगर आप देखोगे उनके जो दोनों बेटे हैं वो इस समय यहां पर, जैसे कि तेजस्वी यादव वो आपके डिप्टी चीफ मिनिस्टर थे, तो इसको लेकर ऐसा लग रहा था कि डायरेक्टली वो उनके ऊपर प्रहार कर रहे हैं और इसीलिए आरजेडी भी काफी ज्यादा नाराज हो गई। इनफैक्ट लालू प्रसाद यादव की जो बेटी हैं उन्होंने यहां पर ट्वीट भी कर दिया, ऑल्दो आगे चलकर उन्होंने अपना ट्वीट डिलीट कर दिया था, लेकिन इसकी वजह से अगेन बताया जा रहा है कि एक बहुत बड़ा मतभेद हुआ है। इसके अलावा भी अगर आप देखोगे तो यहां पर nitish kumar और उनकी पार्टी को ऐसा लग रहा था कि जो आरजेडी है वो उनके जो मिनिस्टर्स हैं वो बिना nitish kumar के कंसल्ट किए बहुत जो इंपॉर्टेंट डिसीजंस होते हैं गवर्नमेंट के अंदर वो यहां पर लेना स्टार्ट कर दिए थे। तो ये लगातार रिफ्ट बढ़ता जा रहा था। इनफैक्ट मैं आपको बताता हूं एक और किस्सा। पिछले साल अगर आपको याद हो, जेडीयू जो nitish kumar की पार्टी है, जेडीयू के एक्चुअली जो प्रेसिडेंट थे वो एक्चुअली ललन सिंह थे, ठीक है। अब बताया जा रहा था कि ललन सिंह आरजेडी के धीरे धीरे काफी करीब आते जा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं यहां पर पिछले साल ही एक अंदेशा हो गया था और nitish kumar ने क्या किया कि ललन सिंह को प्रेसिडेंट के पद से हटा दिया, जेडीयू की जो पार्टी है उसके प्रेसिडेंट पद से हटा दिया और खुद वो प्रेसिडेंट बन गए ताकि पार्टी को एक तरह से कंट्रोल में लिया जा सके। तो यह भी एक बहुत बड़ा संकेत था। तो ओवरऑल अगर आप रिसेंटली देखोगे तो अभी क्या हुआ था, रिपब्लिक डे का जो सेलिब्रेशन था 26 जनवरी को, इसमें बिहार के जो डिप्टी चीफ मिनिस्टर हैं तेजस्वी यादव वो इस सेलिब्रेशन में शामिल नहीं हुए थे nitish kumar के साथ। फिर इसके अलावा यहां पर nitish kumar bihar के जो गवर्नर हैं उनके रेसिडेंस पर भी गए थे रिपब्लिक डे के मौके पर, वहां पर भी तेजस्वी यादव आपको नहीं देखने को मिलेंगे। तो ये अंदेशा ऑलमोस्ट हो गया था और इसीलिए पिछले दो दिन से इसके बारे में काफी बात कही जा रही थी। तो फाइनली यहां पर ये जो पूरा अलायंस है बिहार में महागठबंधन का वो एक्चुअली टूट चुका है। अब हम आते हैं कि इसका डायरेक्ट असर जो ऑपोजिशन ब्लॉक है, इंडिया अलायंस जो पूरा बनाया गया है, इंडिया ब्लॉक जो बनाया गया है, उसके ऊपर क्या होने वाला है। ऑब्वियस सी बात है ये उनके लिए एक बहुत बड़ा झटका होगा, क्योंकि जैसा मैंने आपको बताया कि इस इंडिया ब्लॉक बनाने का जो मेन सूत्रधार थे, जो मेन पर्सन थे, वो एक्चुअली nitish kumar ही थे। तो जो पर्सन खुद पीएम मोदी को या फिर बीजेपी को हराना चाहता था वही अब एक्चुअली बीजेपी में जाकर मिल गया है। तो ये ऑपोजिशन के लिए एक बड़ा झटका है। खैर इसके अलावा भी यहां पर आप देख सकते हो बाकी के जो ऑपोजिशन पार्टनर्स हैं वो भी अब कांग्रेस के साथ नहीं आना चाह रहे। जैसे वेस्ट बंगाल के अंदर चीफ मिनिस्टर ममता बनर्जी, उन्होंने साफ कह दिया है कि हम एकला चलो करेंगे, मतलब बंगाल के अंदर, और वो कांग्रेस पार्टी के साथ सीट शेयरिंग नहीं कर पाएंगी। क्योंकि यहां पर खबर यह आ रही थी कि वेस्ट बंगाल में लोकसभा चुनाव में जो ममता बनर्जी हैं वो एक्चुअली दो सीट देने के लिए रेडी थी कांग्रेस पार्टी को, लेकिन ये कांग्रेस पार्टी को बिल्कुल भी मंजूर नहीं था। कांग्रेस पार्टी का कहना था कि एटलीस्ट हमें 11-12 सीट चाहिए।
जो कि ममता बनर्जी रेडी नहीं थी देने के लिए। तो ये भी एक कारण आया। फिर इसके अलावा आम आदमी पार्टी के साथ यहाँ पर लंबे समय से बातचीत चल रही थी, अरविंद केजरीवाल जी मुलाकात भी किए थे मल्लिकार्जुन खड़गे और बाकी सब लोगों के साथ, तो वहां पर भी सब कुछ टूट गया और बोला गया भगवंत मान जी के द्वारा, पंजाब के चीफ मिनिस्टर, कि पंजाब में तो ये अलायंस नहीं होने वाला। तो ऑलमोस्ट हर जगह अगर आप देखोगे तो ये समस्या देखने को मिल रही है। लेकिन क्वेश्चन यह है कि बिहार का क्या, बिहार के पॉलिटिक्स में इसका क्या मायने है जो भी कुछ हुआ है। देखो यहां पर जैसा मैं पहले बोल रहा था, nitish kumar जी 1996 से अगर आप देखोगे तो वो लगातार जो पार्टीज के साथ साइड्स हैं वो लगातार स्विच करते रहे हैं। और 2019 का जो लास्ट असेंबली इलेक्शन हुआ था उसमें भी अगर आप देखिए तो उनकी जो पार्टी है और जो बीजेपी है वो एक साथ चुनाव लड़े थे और दोनों ने मिलकर सरकार भी बनाई थी। लेकिन 2022 में nitish kumar बीजेपी को छोड़कर वो चले गए आरजेडी के साथ और कांग्रेस के साथ। लेकिन अब वापस से 2024 में लोकसभा इलेक्शन के जस्ट पहले वो फिर से यहां पर बीजेपी के साथ आ गए हैं। तो भले ही देखो, अगर आप बिहार में अगर हम बात करें तो भले ही पार्टीज बदलती रहती हैं कि कौन सत्ता में है, लेकिन जो चीफ मिनिस्टर का पद है वो आपको nitish kumar के साथ ही देखने को मिलता है। और इसका एक मेन कारण ये भी है कि अभी भी अगर आप प्रेजेंट में देखो, ऑल्दो पहले उनका काफी दबदबा होता था, लेकिन अभी प्रेजेंट में भी अगर आप देखेंगे nitish kumar सबसे टॉलेस्ट लीडर माने जाते हैं बिहार के पॉलिटिक्स में। उनका जो चेहरा है वो एक इंपॉर्टेंट फैक्टर रोल प्ले करता है, जिसकी वजह से वो अभी तक लगातार चीफ मिनिस्टर बने हुए हैं। लेकिन अब देखना होगा आगे चलकर 2025 में जब वापस से बिहार के अंदर चुनाव होगा लेजिस्लेटिव असेंबली का, तो क्या यहां पर बीजेपी रेडी होगी उनको जो, जो सीएम का पद है उसको कंटिन्यू करने के लिए। ये सारी चीजें देखनी होगी। बट I hope कि अभी जो भी कुछ आज हो रहा था सुबह से, इसके बारे में आपको डिटेल से समझ में आ गया होगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या आप बता सकते हैं the power to create of, sorry create यहां पर नहीं होगा, basically the power to abolish legislative council in state is vested with which among the following. मतलब किसी किसी राज्यों में आपने देखा होगा यहां पर जो, अ, लेजिस्लेटिव असेंबली भी होती है और लेजिस्लेटिव काउंसिल भी होता है। जैसे राज्यसभा है सेंटर में, वैसे राज्यों में भी लेजिस्लेटिव काउंसिल होता है। तो अगर मान लो लेजिस्लेटिव काउंसिल को अबॉलिश करना है तो उस केस में कौन इसको अबॉलिश कर सकता है, इनमें से आपको बताना है। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहां पर स्टोरीज में डालता रहता हूं। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग-अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी बैच चाहते हैं, you can just use this code ANKITLIVE to get maximum discount. And I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।